आंकर शालिनी, जस्प्रीत और रीमा परासर के साथ बहुत-बहुत स्वागत थे, एक बार फिर से बहस की तरफ आगाज करेंगे, लेकिन जो बहस आज शुरू हुए इसमें जेपी राजिस सबा में, उसमें जेपी नड़ा जी निगा है कि जहाद ओबीसी की लोग जो बात क अलग पर, तो उसमें कोई यह नहीं देखता है कि अच्छा OBC की महिला है, सवन महिला है, या किस कैटेगरी की महिला है, तो महिलाओं को यह जो बातने की राजनीती की जा रही है, यहाँ महिलाओं को बराबरी का दर्जा देने की बात हो रही है, इसकी बात नहीं हो रही है कि उसमें SCST का कितना आरक्षण हो या OBC का कितना आरक्षण हो क्या इस देश में किसी के पास भी ये डेटा मौझूद है कि OBC कैटेगरी के मैलाओं को जादा पीछे रखा जा रहा है या घर पर उनके साथ बहुत जादा होता है और बाखी मैलाओं के साथ नहीं होता है अगर ये डेटा अविलिबल नहीं है तो फिर OBC के नाम का अलग राग आलापना ये पहली चीज और दूसरी बात गुर्थाए गुल्गले से परेस करें आपको OBC आरक्षण देने की आप मांग भी कर रहे हैं और फिर आप समर्थन भी कर दे रहे हैं क्योंकि आप बुरा नहीं बनना चाहते अगर आपको लगता है कि OBC को अलग से आरक्षण मिलना चाहिए उनकी मैलाओं को मिलना चाहिए तो फिर अपने मामले पर अड़ रहे हैं अगर आप नहीं अड़ते हैं और आप समर्थन भी देते हैं लोग सभा में तो आपनी दे दिया राज्य सभा में भी आज आप दे देंगे तो फिर आपकी आवाज कहा गई खबर एक होती है खबर का विशलेशन एक होता है और उसको जमीनी इस तर पर बताने का कोशेश या प्रयास किया शालनी ने बहुत बहुत स्वागत है आपका भी अनुराग जी बहुत बहुत स्वागत है प्रती जी आपका बहुत बहुत स्वागत है प्रदान मंत्री की बात की देश को पहला OBC प्रधान मंत्री बीजेपी ने दिया आकाजी पहले रियक्षन है दन प्रिती जाप के बाद मैं मेरी भहन को पहले जवाब देदू कि पहले आरक्षन की नीती को आप समझिए इस अबाओड सोशल और पॉलिटिकल रिप्रेंजरेशन दूसरी बात OBC पंतपरदान की बात तो बीजेपी कर रही है नड़ा साब ने खहा लेकिन जब OBC आरक्षन जो मंडल कमिशन दे रहा है इतना बड़ा बावन टक के OBC है उसके जब हक की बात हो रही है तो क्या ये OBC के नाम राग आरा अपने वाले पीम उनको हक की बात क्यों नहीं तो आपने क्यों नहीं दे दिया 210 में 210 में सर जी यह जी Constitutional Amendment होता है इसके लिए पूरना बहुमत लगता है उस वोगत पूरना बहुमत नहीं था आज 2014 से मोधी सरकार के बाद पूरना बहुम होता है तो आपको अच्छा लगता है ये जो राजनिती करने की कोशिश शुरी है दरशल ये क्रेडिट लेने की होड़ है कॉंग्रेस पार्टी को या उनके सहयोगी दलोकवान राग जी है पहले भी उनसे पी बात होती रही है, इन लोगों को परिशानी बस इस बात की है कि इसका पूरा क्रेड़िट चला जाएगा बीजेपी को क्योंकि यहां से सीधे यही मैसेज जा रहा है कि यह खदम महिलाओं के लोटाया गया किस ने कहा क्रेडिट की बात है है यह महलाँ क्रेडिट की बात होती ही तो हम तो मनीपूर गए थे भार्तини जनाथ पार्टी के लोग जूप दिए क्रेट लेने नहीं गए थे हमारे देश की बेटियों माताओं के साथ अन्य हो रहा था तब हम लोग खड़े थे यहां जब आप जाते तो स्टेट्स पर चुनाओं करके क्रेडिट की आप बात कर रहे हैं मानने प्रिधान मंत्री जी हां बड़ी इच्छी बात कई क्रेडिट लेने की बात करें तो मैं आपको बताती हूं मानने प्रिधान मंत्री जी जब सीएम थे ना प्केडड कर रहे हैं तो आप लोगों का है चंडर्यान तो हमारा महिला बिल तो हमारा देश जो है हमारा आपका इनक से नहीं चलता है सबका साहब को आपके पास वही सवाल है आपके पास तो वही सवाल आपकी दरी है धेखिये मैं इनको कहना चाहूंगा कल मैं हमारे नेता कॉंग्रेस के अधरनी रहूल गांदी जी ने फ़स्ट तोर पर कहा है चलो हम क्रेडिट दे देते हैं कल से इंप्लिमेंट कीजिए क्यों सेंसेक्स चाहिए आपको सुनिए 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 हमने से के यह बहस है स्टूडियो की बहस है मैं आपसे जे कह रहा हूं कि वाइन अगर रिजार्फ होगया तब क्या करेंगा माईला से राहूल गांदी जी कहां से लो लेंगे बिलकुल दे दीजिए डिए अच्छा दूसरा सवाल मैं आप से भी पूछ रहा हूं कि ठीक है चार सा दिवेशन में रिजॉलूशन पास किया है और हर चुनाओं में भागीदारी देने की 33% आरक्षन देने की यह अधन्य सोनिया गांदी जी ने ठरव पारित किया है और उसके अकॉर्डिंग देने वाले देने वाले हैं अभी अभी तो मद्यप्रदेश में टेस्ट हो जाएग मुझे बताईए जड़ा महिलाओं को कित्ती दिये मैं आ रहा हूँ आपके पास देखिए मैं सबसे पहले तो बाखी कहीं की बात तो मैं बाद में करूंगी सबसे पहले मैं अपना उधारण दे देती हूँ मैं 2017 में चुनाव लड़ी थी जनरल सीट से लड़ी थी भारती जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसने एक महिला को मुझे भी जनरल सीट से लड़ाय था दिल्ली से तो ये तो मैं अपना एक्जैंपल आपको दे रही हूँ और दूसरी मैं ये कह रही हूँ कि जो अगर ये बात करते हैं महिला से शक्तिकरण की इन्होंने तो कभी आपे बहन बेटियों को पूछा जा रहा है मानने प्रधान मंत्री जी मैं दो सवाल आप से पूछूँगा जवाब टना का मिलेगा हाँ वो तो आपको देंगे अगर मैंने एक बात और और कह दी तो इन लोगों को बुरी लग सकती है लेकिन मैं एक बात और पूछना चाह हमारे माता बहनों के लिए क्या कर देने जा रहे हैं अभी तो चार साल के समया दूसरी जित ओपी शी में तो क्रीं में लेयरि बातती तो उनम Albanian 2 टिकट नहीं देना चाहिए जो तो इनमें तो तो टिकेट नहीं देनी चाहिए जो अलड़ी सशक्त हैं तो फिर आप किसको देने जा रहें किसको चुणने जा रहें और जो हैं क्या उनको काटेंगे यह सवाल है आप से भी और आप से भी मैंने वही सवाल पूछा था कि भारती जनता पार्टी से पूछ लिजेगा क्य अब इधर उधर की बात ना कर ये बतागी बताओंगा अपने जवाब नहीं दिया भारती जनता पाटी तो बिल ले किया है हमने सबने सवागत क्या पास करा है आप कहते हैं चलो बिल पास हो गया आप एंप्लिमेंट करने में आपने 6-7 साल लगाएंगे तो भारती जनता पाटी अभी कह देने कि हम जो महलाओं को टिकेट देंगे यहां पर 33% से ज्यादा महलाओं को टिकेट मिलेंगे क्योंकि महिला आरक्षण में परिवारवाद का एक बड़ा इशू है जिसको लोग अच्छी बात अच्छी बात उन्होंने उठाई है अगर मोहदी जी और यह सरकार इसको 2024 में इंप्लिमेंट करती है मैं responsibility के साथ कह रहा हूं कि नॉन क्रिमिलर महिलाओं को OBC के अंदर जगा दी जाएगी जो उनका हक है OBC के अंदर क्रिमिलर नॉन क्रिमिलर यह फंडा है और उसी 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 एकोर्डिक ली दिया जाएगी बिल्कुल दिया जाएगी और देना चाहिए देखे यह एक इशू है यहां तो समाजवादी पार्टी का सबस्पास नहीं है अब बताओ हम तो आप के लिए लड़ रहे हैं और बीजेपी के लड़ रही है अनुराग जी अनुराग जी अनुराग जी आप प्रखर प्रवक्ता है प्रखर प्रवक्ता है मैं तो आपसे पहला ही सवाल पूछी हूँ मेरा सवाल यह है कि एक दूसरे के पाले में गेंट फेकने की यहां पर कोशिश हो रही है कर डिंपल यादव ने ये भी कहा था कि अल्प संख्यकों को भी आरक्षर मिलना चाहिए अल्प संख्यक भी इसमें मुद्दा आ गया है मसलिम הי tienen को अले आरक्षण मिनना चाहिए और आपनी पार्टी यहां सभी ज़्ाति धर्मों का देश है तो उससे मिलंके हिंदुस्तां मिला हम सभी जाति धर्मों का सम्मान करती है समझबादी पार्टी इसलिए भारत का और देश का समğंद duel को समान करती है क्षिए तो जाय बच्चन को जाय बच्चन को जबच्चन को जबच्चन कौन इस दिश्में तो फिल्म फिटानिटी से आती है अच्छा बोलने वाली सोचने वाली समझने वाली पूरिए मैं अभी की बात कह रहा हूं चिंतक है और स्वागत है उनका स्वागत है लेकिन मैं यह कहना चाहता हूं कि डिबेट को जंजभाना बनाईए एलेक्शन की डिबेट ना बनाईए मैं आप से सवाल पूछ रहा हूं कि वो जो हाशिये पे हैं जो पैर में स्लीपर रहे हैं तो कहिए नहीं यहां पर कि पचा सुष्टी देंगे हम तो हम तो कह रहे हैं कि जो महला हैं जो बाके पीछे छूट गई है जो कमजोर वर्ग है उनको हमें आगे लेकर आना है लेकिन आकाश रहे हो यहां आकाश साफ बोला साफ बोला ना मैं भारती जनता पार्टी बताए हमें यह बताए कि मध्यप्रदेश में चत्तिस गड़ में राजिस्तान में पर देश राजिशान में तो आप हैं ना अब आज को उठाए भी नहीं तो वी सी को लिया भी नहीं जो पचास प्चमर परसंट के बीच में हमारे देश के अंदर में इन्होंने उसकी दो बात भी नहीं कि हम दो उसी कि पान मंत्री जो है अब आप सवाल मुझी से हो रहा ह महिला महिला विरोधी मांसिक्ता से काम करने से काम नहीं चलेगा अगर अगर मुस्लिम महिलाओं के आरक्षन की बात पर आसदुद्दीन OEC के विपक्ष में दे सकते हैं वोट उसके विरोध में दे सकते हैं रिप्रसेंटेशन की आपके रहे थे कि बात के रिप्रसेंटेशन की है तो यहाँ पर कोई और स्वर्क 늦ुद्द हम तो अभी भी खड़ें कि हम देश को हम देश की हर मेला हर वर का समान करने यह नहीं बता पाया भी तिक्ट देगे हम तो बीजेपी बदा हैं हम तो उनके साथ खड़ें और हमेशाद देते आएं जब मर्या एक ही इसमें यह सवाल है जब 370 की धारा आप एक रात में हटा सकते हैं जब इलेक्शन कमिश्टर हटाने का आप प्राधान कर सकते तो क्यों डिली मिटेशन क्यों सेंसेक्स अरे 2024 में लादू करो और जो सवाल आया आनन्द हमारे सहांत हमारे सायोगी आ गए हैं आनन्द यह सवाल पुछा गया कि भाई यह मुझे बताइए कि डिली मिटेशन के बगेर Census के बगहर अगर हो जायेगा तो कई Cityई ऐसी हैं बगहर आगर आप कोई homework नहीं करेंगे उसका जो एक scientific methodology है उसको नहीं अप्लाई करेंगे तो बहुत सारे हैं कि आप फिर कैसे अप्लाई करेंगे उसको इंपलिमेंट कैसे करेंगे प्रतिक आप भी समझते हैं हमारे भीवर बेंच की एक judgment को पड़े जिन्होंने horizontal horizontal reservation और vertical reservation की व्याख्या की और ये भी साफ कह दिया कि Article 15 और Article 16 के तहत किस तरह से इसका बटवारा होना चाहिए और क्यों delimitation आवश्यक है इसकी भी व्याख्या है